गाइस, अगर आपके पास डॉग ब्रीड है, एडल्ट है, तो आप उसको सुबह शाम खाना देते हैं और कुछ डाइट में चेंजेस करने के बाद उसका जो खाना सही हो जाता है। बट आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि एडल्ट डॉग को सही खाना देने का तरीका क्या होना चाहिए, किस तरह से खाना देना चाहिए, क्या क्या उसमें चेंजेस, किस तरह से उसको आपको चेंजेस करने चाहिए और क्या उसमें ऐड करना चाहिए और किस तरह से उसको डॉग फूड, घर का खाना क्या उसको ऐड करना है, वो भी आपको बताने वाला हूँ। तो ये सा, सारी वीडियो आपको जो काफ़ी ज़्यादा काम आएगी, इसलिए लास्ट तक वीडियो अगर आप देखोगे तो आपके सारे डाउट, सारे क्वेश्चन दूर हो जाएंगे। आपका डॉग हेल्दी रहेगा, फिट रहेगा और जो उसका जो आप बोलोगे बॉडी जो कमज़ोर होती है, डॉग खाना नहीं खाता, आप देखोगे बाकी डॉग्स काफ़ी ज़्यादा फिट हेल्दी और आपका डॉग इस तरह से है, तो वो क्यों होता है, क्यों रीज़न है, वो भी आपको इस वीडियो में पता चलेगा। इसलिए वीडियो लास्ट तक जरूर से देखना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा, वीडियो को शेयर जरूर से कीजिएगा और कुछ अगर आपको डाउट्स या कुछ क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर से पूछिएगा। सबसे पहला जो कॉमन पॉइंट आता है वो है कि डॉग का जो खाना होता है न्यूट्रिशन वाला होना चाहिए। न्यूट्रिशन, प्रोटीन, फाइबर उसके अंदर होना चाहिए। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, डॉग को बस सिर्फ नाम के लिए खाना देने के लिए खाना दे देते हैं, बट उसका खाने के अंदर कुछ क्वालिटी नहीं होती, कुछ भी उठा के दे दिया, कुछ न्यूट्रिशन नहीं देखिया, डॉग फूड सस्ता लग रहा है, ऑफर में मिल रहा है तो ले लिया, वो दे दिया, घर का खाना रोटी वगैरह दे दिया। बट ऐसा नहीं होता। अगर इस तरह से अगर आप खाना दोगे तो डॉग तो खाना खा लेगा क्योंकि उसको एक्चुअली भूख लगी होती है, बट आप देखोगे कि उसकी बॉडी ग्रोथ है अचानक से बंद हो जाएगी और जो डॉग का एक्चुअल जो वेट होना चाहिए, जो बॉडी होनी चाहिए, जो फिटनेस लेवल होना चाहिए, वो एकदम से बंद हो जाता है। इसलिए कभी भी खाना दे रहे हो तो उसमें न्यूट्रिशन प्रोटीन जरूर से होना चाहिए। डॉग को जो कभी भी आप देते हो तो घर का फूड हमेशा ऐड करना चाहिए। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि घर का फूड ऐड ही नहीं करते। जैसे घर के फूड में आप दाल वगैरह दे सकते हो, छाछ वगैरह, दही वगैरह, वो सब कुछ आप दे सकते हो घर का बना हुआ। कभी कभार मिल्क वगैरह भी दे सकते हो, बट वो कभी कभार। उसके बाद जैसे घर की दाल होगी, रोटी होगी, वो भी आपको डालना है, चावल वगैरह होता है वो आपको देना है दही के साथ। ये सब कुछ आप अपने डॉग को खाने के अंदर ऐड करके आपको देना है। आप सुबह दे सकते हो, शाम को दे सकते हो, जिस तरह से आपका डाइट प्लान हो उस तरह से आप दे सकते हो। उसके बाद जो डॉग फूड आता है, डॉग फूड हमेशा देखोगे कि आप बहुत सारे लोग कोई भी चूज कर लेते हैं, कैसा भी चूज कर लेते हैं, बट ऐसा नहीं है। आपके डॉग की बॉडी में कौन सा डॉग फूड अच्छे से सूट कर रहा है वो आपको चेक करना है। कोई भी आप ट्रायल पैक लाके एक मंथ या दो मंथ आप देख, देख सकते हैं आपके डॉग को देके, अगर डॉग अच्छे से खा रहा है, प्रोटीन अच्छे से मिल रहा है उसका, उसका पोटी वगैरह अच्छे से हो रहा है, डॉग को डाइजेस्ट अच्छे से हो रहा है, तो फिर आप वो कंटिन्यू कर सकते हो। कभी कभार अगर डॉग का जो हेल्थ अच्छा खासा नहीं होता, आप रॉयल कैनन वाले जैसे जो थोड़े प्रीमियम डॉग फूड आते हैं, थोड़े महंगे फूड आते हैं, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशन क्वालिटी होती है, एग की मात्रा जो चिकन वगैरह हो गया वो भी होता है उसके अंदर, तो वो सब कुछ आप कंटिन्यू कर सकते हैं थोड़े दिन के लिए, जब तक आपके डॉग की हेल्थ एक एवरेज नहीं हो जाती। अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है, पैसा थोड़ा सा कम है, तो आप थोड़ा सा ऐसा लाके एक टाइम वो दे सकते हो, एक टाइम घर का खाना दे सकते हो, इस तरह से कंटिन्यू कर सकते हो। या तो फिर आप क्या कर सकते हो, घर के खाने के अंदर भी वो डॉग फूड मिक्स करके दे सकते हो, उसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा प्रोटीन न्यूट्रिशन आ जाएगा और डॉग अच्छे से खा भी लेगा।
डॉग को ध्यान रखना है, डॉग को वेजिटेबल फ्रूट हमेशा ऐड करना है आपके डाइट के अंदर। डॉग को आप अगर खाना देते हो तो बीच बीच में कभी उसको फ्रूट भी दे दीजिए, जैसे कि तीन चार बजे दे दिया, सुबह मॉर्निंग में कुछ खाने को दे दिया फ्रूट वगैरह। खाना खाने के बाद कभी डॉग हमेशा टहल के आने के बाद कुछ ना कुछ खाना पसंद करता है, तो ऐसे में आप उसको केला वगैरह दे सकते हैं, पाइनएप्पल वगैरह दे सकते हैं, सफरचंद ऐसा दे सकते हैं, ऐसे बहुत सारे फ्रूट आप दे सकते हो। पाइनएप्पल आप ज़्यादा मत दीजिएगा, नहीं तो उससे उल्टी होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। थोड़ा कुछ ऐसे फ्रूट होते हैं जो सादे सादे आते हैं, वो आप अपने डॉग को दे सकते हो। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि डॉग आपका कमज़ोर है या फिर फिटनेस लेवल उसका अच्छा है, एक बॉडी उसकी मेंटेन है। अगर आप देखोगे कि आपका डॉग कमज़ोर है तो उसका खाना आप सुबह या शाम दो तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, तीन टाइम उसका खाना देना पड़ेगा। आप क्या करो, सुबह अर्ली मॉर्निंग साढ़े नौ बजे दस बजे उसको खाने को दो, फिर दो या ढाई या तीन बजे के आसपास या दो बजे के आसपास उसको खाना दे सकते हो। उसके अलावा फिर आपको क्या करना है, रात को सात बजे या साढ़े सात बजे आप उसको खाना दे सकते हो। जिस तरह से उसका बॉडी का लेवल जो है एक अच्छे से रहेगा, उसका भूख जो कमज़ोर हो रही है वो भी ठीक हो जाएगी और डॉग अच्छे से खाना भी खाने लगेगा। अब बात करते हैं, हमने खाना भी दे दिया, सब कुछ दे दिया, आप जैसा बोल रहे हो वैसा हम कर भी रहे, बट तो भी हमारा डॉग का अच्छे से नहीं बढ़ रहा, तो उसमें क्या हो सकता है, उसके बाद आप नेक्स्ट चीज़ आप देख सकते हैं कि उसकी कमज़ोर क्या है। जैसे कि उसकी बोन्स अगर कमज़ोर है तो उसमें आपको मल्टीविटामिन उसमें ले सकते हैं, क्योंकि खाने के अंदर से उसको प्रॉपर नहीं मिल रहा है तो आप मल्टीविटामिन उसको दे सकते हो। उसके बाद हेयर फॉल हो रहा है तो उसके लिए आप omega three, omega five fatty acid ऐसी सारी चीज़ें उसको डॉग को खाने के अंदर या फिर ऐसे लिक्विड फॉर्म में आप उसे दे सकते हो। उसके बाद वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है, पर भूख ही नहीं लग रही, हम हमारे डॉग को सब कुछ दे रहे हो, महंगे से महंगा फूड दे रहे हो, भूख नहीं लग रही, तो आप देखोगे कि उसका डाइजेस्ट सिस्टम अच्छा करने के लिए, भूख लगने के लिए आपको उसको एक्टिविटी करानी पड़ेगी दिन में दो से तीन बार। उसके बाद डॉक्टर के पास जाके चेकअप करा लो, बॉडी में कुछ इन्फेक्शन तो नहीं है, बार बार बीमार तो नहीं पड़ रहा है, भूख क्यों नहीं लग रही, नहीं लग रही तो उसमें डिवॉर्मिंग की है कि नहीं आपको वो चेक करना है। डिवॉर्मिंग अगर कर ली है तो भूख बढ़ाने की जो दवाई आती है, सिरप आता है, वो आप उसको कंटिन्यू कीजिएगा दो चार दिन। उसके बाद फिर से आप जो खाना होता है रेगुलर बेसिस पे आप उसे दीजिएगा। आप देखोगे कि ये सारी अगर चीज़ें आप प्रॉपर तरीके से करने लगोगे, आपके डॉग की बॉडी को समझने लगोगे, तो आपके डॉग की बॉडी डेफिनेटली आपको ग्रोथ होते हुए देखेगी। हाँ, ये एक बात मैं बोल सकता हूँ आपको कि पंद्रह दिन में, बीस दिन में आपका डॉग का ग्रोथ नहीं होगा, एटलीस्ट महीना, दो महीने, तीन महीने भी लग सकते हैं, डिपेंड करता है अलग अलग ब्रीड पे, अलग अलग डॉग की बॉडी के ऊपर। अब बात करें कि डॉग का खाना कैसे इंटरेस्टिंग बना सकते हैं जिसके कारण डॉग खाने अच्छे से लगेगा। आप डॉग के खाने के अंदर डॉग फूड तो ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपको और चीज़ आपको क्या ऐड करनी है, डॉग को एग वगैरह ऐड करना है। अगर आपको लग रहा है कि डॉग का वजन थोड़ा सा कम है, हम उसको एग दे सकते हैं, हमारा उतना बजट है, तो दो दिन में एक बार उसको एग वगैरह दे सकते हैं। उसके बाद पंद्रह दिन वीक में उसको एक या दो बार नॉनवेज वगैरह भी दे सकते हैं आप। इस तरह से अगर आप दोगे तो उसका खाना इंटरेस्टिंग होगा। उसको रेगुलर एक ही खाना अगर दे रहे हो तो काफ़ी ज़्यादा बोर होता है। इसलिए डाइट इस तरह से बनाइएगा ताकि रोज़ ना कुछ ना कुछ उसको न्यूट्रिशन वाला खाना भी मिले, नई नई चीज़ें उसको दो से तीन दिन में खाने को मिले, उसका खाना भी अच्छा लगेगा। डॉग कभी नहीं खा रहा तो ग्रेवी का भी आप यूज़ कर सकते हो। और ध्यान रखना है कि हैबिट बिल्कुल भी आपके डॉग को नहीं लगनी चाहिए। अगर कोई भी चीज़ की हैबिट लगी, जैसे कि रोज़ अगर आप नॉनवेज वगैरह दे रहे हो उसकी हैबिट लग गई, रोज़ एग दे रहे हो उसकी हैबिट लग गई, रोज़ कुछ ऐसा ग्रेवी वगैरह दे दिया उसकी हैबिट लग गई, तो डॉग की बॉडी के लिए काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो सकता है। जितना हो सके उतना आप कभी कभार इंटरेस्टिंग बनाइएगा अपने डॉग को खाने को। ग्रेवी भी कभी कभार ही आपको देनी है उसको, अगर उसको एक बार ग्रेवी का स्वाद मुंह पे लग गया तो फिर वो खाना छोड़ देता है। आप देखोगे कि एक दो बार आपने ग्रेवी दी तो फिर वो खाना ही नहीं खाएगा, इसलिए ग्रेवी आपको कंटिन्यू नहीं देनी। कभी कभार वो बीमार हो गया, फिर कुछ खाना ही नहीं खा रहा, तो इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आप ग्रेवी का जो है थोड़ा बहुत ऐड उसमें कर सकते हो। अब बात करते हैं कि जैसे ट्रीट वगैरह आ गए, स्नैक वगैरह आ गए, ब्रेड वगैरह हो गया, घर की ब्रेड हो गई, या फिर आप बाहर के जो कुछ बिस्किट्स वगैरह आ गए वो आपको देना है, तो बिस्किट्स मतलब जो डॉग्स के लिए आते हैं वो, तो वो आप ला के दे सकते हैं। जब भी आपका डॉग कुछ का ट्रेनिंग आप करा रहे हो तो आप उसको दे सकते हो। सुबह अर्ली मॉर्निंग डॉग उठने के बाद कुछ ना कुछ पानी पीने के बाद कुछ ना कुछ खाने के लिए उसको चाहिए, तब आप उसको थोड़े बहुत चार पांच बिस्किट दे सकते हो, चार पांच ट्रीट वगैरह दे सकते हो। सुबह आप नाश्ते में जो ब्रेड खाते हो वो भी आप अपने डॉग को दे सकते हो। जो गीली ब्रेड आते हैं आप बोल सकते हो पाव जैसा, वो भी आप अपने डॉग को दे सकते हो। तो उससे क्या होगा कि डॉग का पेट भी अच्छे से भरेगा। बट ध्यान रखना, जैसा आप अपने डॉग को हैबिट लगाओगे उस तरह से आपका डॉग बनता रहेगा। अगर आप देखोगे कि डॉग को अच्छा खाना खाना दे रहे हो और उसका उसका वेट अच्छा खासा बढ़ गया, अच्छा खासा हेल्दी है, फिर भी आप ओवर वेट करने की कोशिश कर रहे हो तो ये बात सही नहीं है, फिर वो बीमार हो सकता है, उसको बीमारी आ सकती है, डॉग बैठा रहेगा, कुछ एक्टिविटी नहीं करेगा। इसलिए उसका वेट एक मेंटेन होना चाहिए, बॉडी मेंटेन होना चाहिए, उस तरह से आपको उसका खाना आपको उसको देना है। ऐसा नहीं कि सुबह ही दे दिया, शाम को दे दिया, सब खत्म हो गया और हमको कुछ नहीं है, सुबह खाना खा लिया, अच्छे से खाना खा लिया, शाम को ख़त्म, ऐसा नहीं होता। डॉग को हमेशा समझना चाहिए, उस तरह से उसको आपको खाना देना चाहिए। तो गाइस ये सारे टिप्स थे, ये सारे पॉइंट है जिसके कारण आप अपने डॉग को जो खाना इंटरेस्टिंग दे सकते हो, कैसा देना चाहिए, सही तरीका आपको बता दिया। तो आपको अगर ये थोड़ी सी भी वीडियो अच्छी लगी, हमारी मेहनत थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना। हमारी बाकी वीडियो भी आप देख सकते हैं, बहुत सारे डाइट प्लान के ऊपर भी वीडियो बना के रखी है, वो भी आप देख सकते हैं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.